Hello guys, welcome back to my channel Aman Gkains. तो ये पार्ट थ्री video है mid term exam के लिए और ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम। तो गाइस चलिए शुरू करते हैं video को। तो क्या दिया है गाइस, हमें क्या दिया है कि तुगलक वंश से संबंधित है। तो हमें क्या दिया है क्वेश्चन में, पहला क्वेश्चन, मोहम्मद तुगलक राजगद्दी पर कब बैठा? तो तेरह सौ पच्चीस ईस्वी में मोहम्मद गौरी मोहम्मद तुगलक राजगद्दी पर बैठा। अगला क्वेश्चन क्या है, राजधानी परिवर्तन करने वाला तुगलक शासक कौन था? तो मोहम्मद तुगलक था। कौन था? मोहम्मद तुगलक। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है गाइस, हमारा अगला क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है गाइस हमारा कि सांकेतिक मुद्रा के अंतर्गत सिक्के किस धातु के थे? तो सिक्के किस धातु के थे गाइस? तो, तो तांबा, मतलब तांबे के थे। तो option number D. Next question क्या है गाइस हमारा कि तुगलक शासन प्रणाली में प्रांत के शासक को कहते थे, क्या कहते थे प्रांत के शासक को? वजीर, option number A. Next question क्या है, मोहम्मद तुगलक के शासनकाल में किस विदेशी यात्री ने भारत की यात्रा की? कौन था? इब्न बतूता। कौन था? इब्न बतूता ने की, option number C. Next question क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा फिरोज तुगलक ने बनवाया? निम्नलिखित में से कौन सा नगर फिरोज शाह तुगलक ने बनवाया? फिरोजपुर, फिरोजपुर, ठीक है, option number A. Next question क्या है हमारा कि मोहम्मद तुगलक की राजधानी परिवर्तन की असफलता का प्रधान कारण क्या था? तो योजनाओं का गलत ढंग से क्रियान्वयन, मतलब योजनाओं का क्रिया गलत ढंग से प्रयोग करना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए देखते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हमारा, फिरोज तुगलक ने उलेमाओं के परामर्श पर कृषकों पर सिंचाई कर लगाया जो उपज का क्या है, जो उपज का वन बाई टेन भाग था, ठीक है, वन बाई टेन भाग था उपज का। तो ऑप्शन नंबर डी सही है। फिरोज तुगलक की आत्मकथा किस नाम से जानी जाती है? Futuhat Firoz Shahi, option number B, Futuhat Firoz Shahi, option number B पर टिक करके आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, किस शासक को इस्लामी जगत का सबसे अधिक मूर्ख कहा गया है? तो अधिक मूर्ख कहा गया किस शास-, किस शासक को इस्लामी जगत का सबसे मूर्ख शासक कहा गया है? मुहम्मद बिन तुगलक को कहा गया है। यदि मुहम्मद तुगलक दिया है तो कंफ्यूज ना हो, मुहम्मद अगर बिन नहीं दिया है तो मोहम्मद बिन तुगलक होगा, मोहम्मद। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, जियाउद्दीन बर्नी मुँह बिन तुगलक के दरबार में कितने वर्षों तक संरक्षण में रहा? सत्रह वर्षों तक संरक्षण में रहा, ऑप्शन नंबर डी। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ इस तरह हम बढ़ते हैं। तो गाइस यदि हमारे video चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और ऑल नोटिफिकेशन करिए, आने वाले video का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि किस इतिहासकार ने मुँह बिन मोहम्मद बिन तुगलक को दयालु तथा रक्त पिपासु दोनों कहा? बर्नी ने कहा। किसने कहा? बर्नी ने, option number A. Next question क्या है, तारीख ए फिरोज शाही के लेखक अफीफ को किस सुल्तान का संरक्षण प्राप्त था? तो फिरोज शाह तुगलक को प्राप्त था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, फुतह उल सा, क्या दिया है, फुतह उल सलातीन नामक ग्रंथ के लेखक का नाम बताया। तो क्या था? मलिक इस्लामी। म-, क्या नाम था?
मलिक इसामी। क्या नाम था? Malik Isami. Option number A, Malik Isami नाम था। तो निम्नलिखित में क्या दिया है? नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए देखिए क्या दिया है। निम्नलिखित में सही निम्नलिखित में कौन सुमेलित नहीं है? ठीक है, उनको मतलब गलत दिखाना है तो सुमेलित नहीं है मतलब सही मिला उनका नहीं है। तो क्या है? Option number D, Muhammad bin Tughlaq Tarikh Firoz Shahi. Muhammad bin Tughlaq Tarikh Firoz Shahi, ये ऑप्शन नंबर सही सुलेमित नहीं है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में सल्तनत काल में डाक व्यवस्था का विस्तृत विवरण कौन करता है? इब्न बतूता कौन करता है? कौन? इब्न बतूता करता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अफ्रीकी यात्री इब्न बतूता ने किस पुस्तक में मोहम्मद बिन तुगलक के व्यक्तित्व जीवन का वर्णन किया है? रेहला में। किसमें किया है? रेहला में। Option number A. Next question की तरफ बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है हमारा कि निम्नलिखित में इब्न बतूता तेरह सौ तैंतीस ईस्वी में किस सुल्तान के कार्यकाल में भारत आया? तो मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आया। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हमारा, इब्न बतूता भारत में कितने वर्षों तक रहा? तो चौदह वर्षों तक रहा। Option number D. Next question क्या है, निम्नलिखित में इब्न बतूता मोहम्मद बिन तुगलक के दरबार में काजी के पद पर कितने वर्षों तक रहा? आठ वर्ष तक रहा काजी के पद पर। तो इसी तरह नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही मज़ेदार क्वेश्चन है गाइस, सभी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा कि निम्नलिखित में से शेख फतेह अबू अब्दुल्लाह किस यात्री का मूल नाम है? इब्न बतूता का नाम है। तो गाइस देख लीजिए इब्न बतूता को वही ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रट लीजिएगा। तो चौदह सौ बयालीस ईस्वी में मोहम्मद बिन तुगलक ने किसे अपना दूत बनाकर चीन भेजा था? उत्तवी को। किसे भेजा था? उत्तवी को। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, तैमूर के आक्रमण के बाद भारत में किस वंश का राज स्थापित हुआ? खिलजी वंश का राज स्थापित हुआ। निम्नलिखित में से किस सुल्तान के दरबार में सबसे अधिक गुलाम थे? फिरोज शाह तुगलक के शासनकाल में सबसे अधिक गुलाम थे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने बेरोजगारों को रोजगार दिया? फिरोज शाह तुगलक ने बेरोजगारों को रोजगार दिया। Option number C. Next question की तरफ बढ़ते हैं हम। कश्मीर का नीरो कहा जाता है हर्ष को। कश्मीर का नीरो किसे कहा जाता है? हर्ष को। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, सन तेरह सौ उनतीस और तेरह सौ तीस के बीच किसे तांबे के सिक्के के रूप में प्रमाण रूप मुद्रा सांकेतिक मुद्रा प्रचलित की? मोहम्मद बिन तुगलक के शासक काल में या मोहम्मद बिन तुगलक ने की। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, तो गाइस देखिए इसमें थोड़ी लिखावट समझ में नहीं आ रही है, तो इसके लिए माफ़ी चाहते हैं आपसे। चलिए जो हमसे बनता है वो आपके लिए करते हैं। तो अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन क्या दिया, दिल्ली के किस सुल्तान को इतिहासकारों ने विरोधों का मिश्रण बताया है? तो मोहम्मद बिन तुगलक को बताया है। तो राइट आंसर क्या है? मोहम्मद बिन तुगलक। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, यात्री इब्न बतूता कहाँ से आया था? मोरक्को से आया था। कहाँ से आया था? Morocco. Option number A, Morocco से आया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा कि निम्नलिखित में से किसे ढोल की तेज आवाज़ के साथ एक महिला का अपने पति की चिंता के साथ स्वतः को गला लेने के दृश्यों का भयानक चित्रण किया? ठीक है, जान लेने, जला लेने के भयानक दृश्यों का ये जला है, ठीक है, जला लेने के भयानक दृश्यों का चित्रण किया इब्न बतूता ने किया। किसने किया? इब्न बतूता ने। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से दिल्ली का पहला तुगलक सुल्तान कौन था? गयासुद्दीन तुगलक था। कौन था दिल्ली का पहला तुगलक सुल्तान? गयासुद्दीन तुगलक था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि पंजाब के हिंदू शाही, क्या दिया है? पंजाब के हिंदू शाही राजवंश को किसने स्थापित किया? वसुमित्र ने स्थापित किया। किसने? वसुमित्र ने। ऑप्शन नंबर ए सही है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? वह रोमन सम्राट अगस्टन की भांति सावधान था कि वह दूसरों की तरह शक्तिशाली न लगे और वह दूसरों के स्तर से अधिक न लगे। यह संदर्भ किसका है? बहलोल लोदी का है। Option number C Bahlol Lodi का है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? दक्षिण अफ्रीकी यात्री इम्बत इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया? तो मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत आया। ये देखिए क्वेश्चन दो बार हो गया, तो ये इंपॉर्टेंट है, रट लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है गाइस हमारा कि तैमूर लंग के किसे ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया? तैमूर लंग ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया? नसरुद्दीन मुहम्मद महमूद तुगलक के शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया। तो राजधानी दिल्ली से दौलताबाद स्थानांतरित करने वाला सुल्तान था। कौन था? राजधानी दिल्ली से दौलताबाद स्थानांतरित करने वाला सुल्तान था। कौन था? मोहम्मद बिन तुगलक था। Option number B Muhammad bin Tughlaq. Next question क्या? तुगलक वंश का अंत कब हुआ? चौदह सौ चौदह ईस्वी में तुगलक वंश का अंत हो गया, ध्वस्त हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि सल्तनत युग का क्या दिया है? सल्तनत युग का विवाद विवादास्पद शासक था, मतलब विवादित था। सल्तनत युग का विवादित शासक कौन था? मुहम्मद बिन तुगलक था। ये सल्तनत युग का सबसे विवादित शासक था मुहम्मद बिन तुगलक। तो ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से किस सुल्तान के प्रसिद्ध सूफी संत निजामुद्दीन औलिया के साथ अच्छे संबंध नहीं थे? Option number D Sikandar Lodi के अच्छे संबंध नहीं थे। तो मुहम्मद बिन तुगलक को एक और नाम से जाना जाता है, वह नाम क्या है? खुर्रम। तो मुहम्मद बिन खुर्रम या मुहम्मद बिन तुगलक या मुहम्मद बिन खुर्रम के नाम से जान, जाने जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी खुर्रम के नाम से जाने जाते हैं। मुहम्मद बिन तुगलक को खुर्रम नाम से जाने जाते हैं। तो निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने भूमि को नापने की प्रथा बंद करवाई? गयासुद्दीन तुगलक ने भूमि नापने की प्रथा को बंद करवाई। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है गाइस हमारा?
तो गाइस video को देखिएगा, video को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या गाइस हमारा, निम्नलिखित में से किसे धनदानों का राजकुमार कहा जाता है? मुहम्मद बिन तुगलक को धनदानों का राजकुमार कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन का, निम्नलिखित में से कौन सी योजना मुहम्मद बिन तुगलक से संबंधित नहीं है? बाजार नियंत्रण ये मुहम्मद बिन तुगलक से संबंधित नहीं है। यदि आप अच्छा बताइए कि बाजार नियंत्रण किससे संबंधित है, कमेंट बॉक्स में बताइए ज़रूर। तो मुहम्मद बिन तुगलक ने नगर कोट को कब जीता था? तो तेरह सौ सैंतीस ईस्वी में नगर कोट को जीता था। तो ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। निम्नलिखित में से किस सुल्तान के विषय में बर्नी लिखता है? ए, लिखता है कि एक ही समय पर वह सुलेमान एवं सिकंदर दोनों था। तो मुहम्मद बिन तुगलक, राइट आंसर क्या है? Option number C Muhammad bin Tughlaq पर आंसर टिक करके आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? सार्वजनिक निर्माण के लिए विख्यात सुल्तान था अलाउद्दीन खिलजी था। सार्वजनिक निर्माण के लिए मतलब सार्वजनिक निर्माण के लिए विख्यात सुल्तान कौन था? सबसे प्रसिद्ध सुल्तान कौन था? अलाउद्दीन खिलजी था। Right answer option number B, right answer Alauddin Khilji लगाकर आएंगे। निम्नलिखित में से किस नगर का निर्माण क्या दिया है? निम्नलिखित में से किस नगर का निर्माण फिरोज तुगलक के शासनकाल में कराया गया? तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? फिरोजाबाद, फतेहाबाद, हिसार और जौनपुर। तो ऑप्शन नंबर क्या है? केवल वन, मतलब फिरोजाबाद। तो ऑप्शन नंबर ए सही है, मतलब वन, फिरोजाबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है गाइस हमारा कि मलिक क्या दिया है? मलिक गाजी शाहाना ने किस सुल्तान के समय वास्तुकारिता के क्षेत्र में अद्वितीय उपलब्धि हासिल की? तो इसका राइट आंसर क्या है? Option number D Firoz Tughlaq या फिरोज शाह तुगलक। ठीक है, option number D Firoz Tughlaq. Next question क्या है? महान मौर्य शासक सम्राट अशोक के स्तंभों को जो टोपरा व मेरठ में स्थित दिल्ली मंगवाने का श्रेय किस सुल्तान को है? किस सुल्तान को है? Option number C Firoz Shah Tughlaq सुल्तान को है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? देखिए गाइस दिया गया है इसमें कि फिरोज शाह दिया है, फिरोज शाह फिरोज शाह तुगलक के विषय में दिए गए तथ्यों में कौन कूट सत्य नहीं है? तो हम क्या बताएंगे, कौन कूट सत्य नहीं है? तो क्या है? फिरोज तुगलक हिंदू माँ का पुत्र था, ये तो गलत है गाइस। ठीक है, फिरोज सल्तनत कालीन शासकों में सबसे अधिक समय तक बलबन के राज्यकाल से कम समय तक शासन किया। ठीक है, तो ये भी गलत है। फिरोज तुगलक का शासनकाल सार्वजनिक निर्माण के लिए प्रसिद्ध है, ये भी गलत है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? Option number D Firoz Tughlaq Muhammad Ghori का पुत्र नहीं है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? संसगनी नाम के सिक्कों का प्रचलन करवाया किसने करवाया? संसगनी नामक सिक्कों का प्रचलन किसने करवाया? फिरोज शाह तुगलक ने करवाया। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? फिरोज तुगलक के निम्नलिखित में से किसे खाने जहां विश्व का स्वामी उपाधि से नवाजा जाता है? कुन्नू या खाने जहां मुकब्बल। क्या दिया है? कुन्नू या खाने जहां मकबूल। क्या दिया है? ऑप्शन नंबर ए, कुन्नू या खाने जहां मकबूल। तो राइट आंसर ए लगा कर आएंगे ऑप्शन नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं गाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? दिल्ली सल्तनत का वह कौन सा सुल्तान था जो रिश्वत देने के कारण उसे व्यक्तित्व पर चोट पहुंची? कौन था? फिरोज शाह तुगलक था, जिसने रिश्वत ली और उसके व्यक्तित्व पर बहुत गहरी घात की तरह व्यक्तित्व पर चोट पहुंचा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़। तो गाइस लेसन फोर में क्या दिया है? लोदी वंश और सिकंदर लोदी से संबंधित प्रश्न है। तो गाइस इसके पहले जो थ्री चैप्टर था उसमें फिफ्टीन क्वेश्चंस के लगभग हो गए हैं। तो उसमें आगे के क्वेश्चंस जो थे उसमें जो लिखावट थी वो अच्छी तरह से छपी नहीं है, मतलब दिख नहीं रही है, तो उसके लिए माफ़ी चाहते हैं। तो आइए सिकंदर लोदी से जो फिफ्टी क्वेश्चन हैं चैप्टर नंबर थ्री में, उसमें से एमसीक्यू आ सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? देखिए सिकंदर लोदी और लोदी से संबंधित है। तो चलिए video को शुरू करते हैं। तो क्या दिया है इसमें, video लंबा हो रहा है दोस्तों, उसके लिए माफ़ी चाहते हैं। तो इसमें क्या दिया गया है गाइस कि इब्राहिम लोदी कब शासक बना? तो 1517 ईस्वी में इब्राहिम लोदी शासक बना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? इब्राहिम लोदी की मृत्यु किस वर्ष हुई? 1526 ईस्वी में हुई। जब पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ तब किसकी इब्राहिम लोदी की मृत्यु हो गई। आगरा नगर की स्थापना सिकंदर लोदी ने किस वर्ष की? 1504 ईस्वी में आगरा नगर की स्थापना सिकंदर लोदी ने की। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? गुलरुखी के उपनाम से फारसी में कविताएं कौन शासक लिखता था? सिकंदर लोदी लिखता था। किसने लिखता था? सिकंदर लोदी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? बहलोल लोदी का राज्याभिषेक दो बार हुआ, यह कथन किसका है? फरिश्ता का है। किसका है? फरिश्ता का। Option number A. Next question क्या है हमारा कि लोदी वंश के शासक थे अफगान थे। कौन थे? ऑप्शन नंबर डी, लोदी वंश के शासक थे अफगान। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? सिकंदर लोदी के बचपन का नाम क्या था? निजाम खान था। क्या नाम था? Option number C, Nizam Khan नाम था। सिकंदर लोदी की माँ एक हिंदू महिला थी, उनका नाम क्या था? सुनार बीबी नाम था। क्या नाम था? सुनार बीबी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि तारीख ए दाऊदी की रचना किसके द्वारा की गई थी? अब्दुल्ला के द्वारा तारीख ए दाऊदी की रचना की गई थी। तो right answer option number A. निम्नलिखित में से लोदी वंश के शासकों में कौन महानतम शासक था? सिकंदर लोदी था। कौन था महानतम शासक? सिकंदर लोदी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं हम। सिकंदर लोदी की मृत्यु किस बीमारी के कारण हुई? गले की बीमारी के कारण सिकंदर लोदी की मृत्यु हो गई।
इब्राहिम लोदी को सबसे बड़ी सैनिक सफलता मिली ग्वालियर की विजय में। किसमें मिली? इब्राहिम लोदी को सबसे बड़ी सैनिक सफलता ग्वालियर की विजय में मिली। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? मियाँ भुआ द्वारा निर्मित मोठ की मस्जिद कहाँ स्थित है? दिल्ली में है। मियाँ भुआ द्वारा निर्मित दिल्ली मेठ की मोठ की मस्जिद कहाँ है? दिल्ली में है। ऑप्शन नंबर सी लगाकर आएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? सिकंदर लोदी की मृत्यु किस वर्ष हुई थी? 1517 ईस्वी में सिकंदर लोदी की मृत्यु हो गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुस्लिम विधवाओं की पुत्रियों के विवाह हेतु दहेज का प्रबंध किया, दहेज का प्रबंध किया था, बलबन ने किया था। किसने किया था? बलबन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? तिब्बती सिकंदरी का संस्कृत से फारसी भाषा में अनुवाद की शासक द्वारा किया गया, मियाँ बुआ द्वारा किया गया। किसके द्वारा? मियाँ बुआ द्वारा किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? 21 अप्रैल 1526 ईस्वी को पानीपत का प्रथम युद्ध किन दो शासकों के मध्य लड़ा गया? बाबर एवं इब्राहिम लोदी के मध्य लड़ा गया। क्या है? पानीपत का प्रथम युद्ध पंद्रह सौ छब्बीस, इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में बाबर एवं इब्राहिम लोदी के बीच लड़ा गया। Option number B. Next question क्या है हमारा? निम्न में इब्राहिम लोदी का शासनकाल था 1517 से 1526 ईस्वी तक उसका शासनकाल था। मतलब 1517 और 1526 ईस्वी में जब प्रथम युद्ध हुआ पानीपत का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं गाइस हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? फरहंग ए सिकंदरी किस विषय से संबंधित है? औषधि शास्त्र से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? लोदी वंश के शासकों में सही क्रम कौन सा है? बहलोल लोदी, सिकंदर लोदी, इब्राहिम लोदी। कौन है? बहलोल लोदी, सिकंदर लोदी और इब्राहिम लोदी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? लोदी वंश के पतन का सबसे बड़ा मुख्य कारण कौन था? इब्राहिम लोदी का व्यक्तित्व था। लोदी वंश के पतन का सबसे मुख्य और सबसे बड़ा कारण क्या था? इब्राहिम लोदी का व्यक्तित्व था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? राजा का कोई संगा संबंधी नहीं होता, यह कथन किसका है? इब्राहिम लोदी का। राजा, राजा का कोई सगा संबंधी नहीं होता है, ये कथन इब्राहिम लोदी का है। Option number B. Next question क्या है? दिल्ली के पठान राज्य का संस्थापक कौन था? बहलोल लोदी था। दिल्ली के पठान राज्य का संस्थापक बहलोल लोदी था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? बहलोल लोदी का उत्तराधिकारी था कौन था? सिकंदर लोदी था। तो option number A Sikandar Lodi था। इब्राहिम लोदी कब शासक बना? तो गाइस पूछा जा सकता है इब्राहिम लोदी कब शासक बना, तो आप क्या लगाएंगे? ऑप्शन नंबर सी 1517 ईस्वी में इब्राहिम लोदी शासक बना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? इब्राहिम लोदी को बाबर ने किस वर्ष हराया? 1526 ईस्वी में पानीपत की प्रथम युद्ध में हराया। तो किस ग्रंथ में लोदी वंश के इतिहास की विस्तृत जानकारी मिलती है? मुखजान ए अफगानी में मिलती है। ऑप्शन नंबर ए मुखजान ए अफगानी में मिलती है। लोदी वंश का अंतिम शासक कौन था? इब्राहिम लोदी था। लोदी वंश का अंतिम शासक कौन था? इब्राहिम लोदी था।
भारत में मुगल वंश का संस्थापक किसे माना जाता है? मुगल मतलब अकबर को भारत वंश में मुगल का संस्थापक माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। इब्राहिम लोदी के बारे में निम्न में से क्या सत्य नहीं है? मतलब कौन सी बात सत्य नहीं है? महान निर्माता एवं कला का पुजारी, ये बात गलत है इब्राहिम लोदी के संबंध में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? अमीर खुसरो के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? ठीक है, अमीर खुसरो के में कौन सा कथन सत्य है? तो ये कौन सा कथन सत्य है? पहला कथन सत्य है, दूसरा कथन सत्य है, तीसरा और चौथा, मतलब चारों, ए, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, वन टू थ्री फोर चारों सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। लोदी वंश का अंतिम शासक कौन था? इब्राहिम लोदी था। ये देखिए क्वेश्चन दो बार रिपीट हो गया। लोदी वंश का संस्थापक कौन था? इब्राहिम लोदी था और अंतिम शासक ही इब्राहिम लोदी था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? सल्तनत युग में दिल्ली सिंहासन पर राज करने वाले राज, राज, क्या दिया है? राजवंशों के अंतिम वंश था। कौन था? सल्तनत युग के सिंहासन पर राज करने वाले राजवंशों के अंतिम वंश था। कौन था? लोदी वंश था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? लोदी वंश का संस्थापक कौन था? बहलोल लोदी था। लोदी वंश का संस्थापक कौन था? Bahlol Lodi. Option number A. निम्नलिखित में से कौन लोदी शासक हिंदू माँ का बेटा था? मोहम्मद बिन तुगलक हिंदू माँ का बेटा था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। मेरा अगला क्वेश्चन क्या है मेरा कि सूची वन में सुल्तान एवं सूची टू में वंश का नाम दिया गया है, सही ढंग से मिलान कीजिए। तो इसमें क्या दिया है? पहला देखिए दिया है ए नंबर में क्या दिया है? कूट, ऑप्शन नंबर ए। गाजी मालिक, तो गाजी मालिक का क्या होगा गाइस? इसमें देखिए दिया है ऑप्शन नंबर ए में गाजी मालिक, तो इसमें देखिए ऑप्शन नंबर ए डी में देखिए दिया है, तो इसमें से क्या दिया गाइस? देखिए डी नंबर में देखिए, तो डी में देखिए दिया है खिज खान, तो खिज खान किससे संबंधित है? तुगलक वंश से संबंधित है। खिज खान तुगलक वंश से संबंधित है। रजिया सुल्तान किससे संबंधित है? रजिया मतलब तीसरा नंबर किससे संबंधित है? रजिया सुल्तान सैयद वंश से संबंधित है। निजाम खान किससे संबंधित है? निजाम खान किससे संबंधित है? निजाम खान जख्मी से संबंधित है। और गाजी मलिक किससे संबंधित है? लोदी वंश से संबंधित है। ठीक है गाइस, तो चलिए नेक्स्ट video में मिलते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम video में। तो अगला क्वेश्चन क्या है गाइस हमारा कि सिकंदर लोदी ने 1504 में आगरा, आगरा नगर की नींव डाली, कब डाली, क्यों डाली? ठीक है, वह इटावा, बयान, ग्वालियर एवं धौलपुर आदि जहांगीरों पर अधिक नियंत्रण चाहता था। तो ऑप्शन नंबर सी सही है।
लोदी वंश का सर्वश्रेष्ठ शासक कौन था? सिकंदर शाह लोदी था। कौन था? सिकंदर शाह लोदी सर्वश्रेष्ठ शासक था। किसका शासक था? लोदी वंश का सर्वश्रेष्ठ शासक था, मतलब राज्य करने वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? बादलगढ़ के किले का निर्माण किसने करवाया? सिकंदर लोदी ने करवाया बादलगढ़ के किले का निर्माण। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? 1526 ईस्वी में हुए पानीपत के प्रथम युद्ध के समय दिल्ली का सुल्तान था इब्राहिम लोदी था। कौन था? Ibrahim Lodi. Option number C सही है, इब्राहिम लोदी था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? सिकंदर शाह लोदी के समय चार प्रमुख सरदार थे जिनके नाम सूची वन में था, जहांगीरों के सूची टू में दी गई है। सुमेलित सूचिकाएं बनाइए। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर इसमें ए, कूट में देखिए ऑप्शन नंबर ए दिया है, तो पहला का क्या होगा? पहला का क्या होगा गाइस? ये देखिए ऑप्शन नंबर ए में क्या है? पहला का दिया है, पहले में होगा, ठीक है। दूसरा का क्या दिया है? दूसरे में होगा। और तीसरा का किस में दिया है? तीसरा में है। मुबारक खान लखनऊ और दौलत खान लाहौर, ठीक है, दौलत खान लाहौर होगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? ऑप्शन नंबर देखिए दिया है, कूट वन में दिया है, एक दो तीन चार, मतलब सबका सामने सामने मिलान कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गाइस हमारा? देखिए निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने जौनपुर को दोबारा दिल्ली सल्तनत में मिलाया? बहलोल लोदी ने मिलाया। ऑप्शन नंबर डी सही है। मध्यकाल में जाजनगर जाना जाता था। मध्यकाल में जाजनगर जाना जाता था उड़ीसा में। Option number C. Sikandar Lodi का वजीर था मियाँ बुआ था। कौन था? मियाँ बुआ। ये देखिए क्वेश्चन दो बार हो गया रिपीट, मियाँ बुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है हमारा? सिकंदर लोदी का वजीर मियाँ बुआ था। तो अगला क्वेश्चन क्या है? इस सल्तनत काल में भू राजस्व निर्धारण में तरीका मतलब प्रचलित थे। कौन तरीके प्रचलित थे? उक्त सभी तरीके प्रचलित थे, मतलब ऑप्शन नंबर डी, बटाई, मसाह और मुक्ताई, ये तीनों प्रचलित थे। तो ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं हम। लोदी सुल्तान में निम्नलिखित में से नस्ल के थे? अफगान नस्ल के थे, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी अफगान लगाकर आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया हमारा कि वह सुल्तान क्या दिया, वह कौन सा सुल्तान था जिसे खानदान पर से जकात हटा दिया, मतलब कर हटा दिया? सिकंदर लोदी, मतलब खाने पर टैक्स लगता था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? लोदी वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली सुल्तान कौन था? सिकंदर लोदी था, option number B. Next question, किसने भूमि का मापने क्या किया है? किसने भूमि को मापने का पैमाना गज ए सिकंदरी का प्रचलन किया? सिकंदर लोदी ने प्रचलित किया भूमि को मापने का तरीका, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है कि बाबर की विजय किस वंश का पतन करने में सहायक हुई? लोधी वंश का पतन करने में सहायक हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? भारत पर आक्रमण करने के लिए मुगल संस्थापक बाबर को आमंत्रित किया था। दौलत खान लोधी ने आमंत्रित किया था। अगला क्वेश्चन क्या है? सिकंदर लोधी का वास्तविक नाम क्या था? निजाम शाह नाम था। क्या था? Nizam Shah, option number A. Next question क्या है हमारा? पानीपत की लड़ाई, पहली लड़ाई कब हुई थी? 21 अप्रैल 1526 में पानीपत की प्रथम लड़ाई हुई थी। ये देखिए, ये ऑप्शन नंबर, ये देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो बार रिपीट हो गया है। पानीपत की पहली लड़ाई किनके बीच हुई? इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच हुई। मतलब इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच पानीपत की प्रथम लड़ाई हुई। ये भी दो बार क्वेश्चन हो गया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि लोदियों का राजस्व सिद्धांत आधारित था, किस पर आधारित था? अफगान सरदारों की समानता पर आधारित था। अफगान सरदारों की समानता पर आधारित था, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट क्या है कि निम्नलिखित में लोदियों की राजधानी थी, कहाँ थी लोदियों की राजधानी? आगरा में लोदियों की राजधानी थी। तो इसी तरह क्वेश्चन में पूछ सकता है कि आरपी त्रिपाठी के अनुसार लोदी शासकों का राजस्व सिद्धांत आधारित था, किस पे आधारित था? समानता के आधार पर आधारित था। तो ऑप्शन नंबर ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? दिल्ली सल्तनत के प्रथम पठान अफगान राज्य का संस्थापक था, कौन था? बहलोल लोदी था। ऑप्शन नंबर ए सही है। ऑप्शन नंबर ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? आगरा नगर की स्थापना की थी सिकंदर लोदी ने की थी। किसने की थी? सिकंदर लोदी ने की थी आगरा नगर की। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा कि निम्नलिखित में सुल्तान में से क्या दिया है? निम्नलिखित सुल्तानों में से एक ने सबसे दीर्घ अवधि तक शासन किया, किसने किया? बहलोल लोदी ने। ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि ए, मतलब क्या दिया है सुल्तानों में, ठीक है, तो किसने दीर्घ अवधि तक शासन किया, ठीक है, लोदी वंश में किसने सबसे अधिक वर्षों तक शासन किया, तो आप क्या बताएंगे? बहलोल लोदी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हमारा कि सुल्तान का मकबरा अष्टभुजाकार है? सिकंदर लोदी का मकबरा अष्टभुजाकार में है, तो ऑप्शन नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है गाइस हमारा कि मोठ की मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? सिकंदर लोदी ने कराया था। किसने कराया था? सिकंदर लोदी ने। ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? किस वर्ष बहलोल लोदी दिल्ली सल्तनत का प्रमुख बना? क्या बना? प्रमुख बना। तो चौदह सौ इक्यावन ईस्वी में प्रमुख बना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? दिलावर खान लोदी कौन था? दिलावर खान लोदी कौन था? पंजाब का गवर्नर था। कौन था? पंजाब का गवर्नर था। तो गाइस अब नेक्स्ट video में मिलते हैं, तब तक के लिए इतना काफ़ी है आपके लिए। तो चलिए, video अच्छा लगे तो video को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट video में मिलते हैं। तो गाइस इस video में जो भी त्रुटियां हो उसे क्षमा करिएगा। तो नेक्स्ट video में ज़रूर मिलेंगे आपसे।